Hello and welcome to study twenty four H R. तो स्वागत है आप सभी का हमारे रीजनिंग के एक बार फिर से एक नए सेशन में। और लास्ट सेशन में हम लोग डिस्कस कर रहे थे भाई जो एक चार्ट होता है, एक ग्राफ होता है, एक टेबल होती है, उसमें कुछ करेक्टर रहते हैं, स्पेशली नंबर्स, बहुत सारे नंबर्स दिए रहते हैं बट एक नंबर मिसिंग रहता है, है ना। उस नंबर नंबर को हमें क्या करना रहता है, फाइंड आउट करना रहता है, ठीक है। तो हमने बहुत सारे एग्जाम्पल कर लिए थे, बहुत सारी ट्रिक्स सीख ली थी। आज हम सेकेंड सेशन में हम लोग आ, करने जा रहे हैं कि थोड़ी नेक्स्ट लेवल की चीज़ें, है ना, उनको करने की कोशिश करेंगे। और बहुत सारे जो कैट यूपीएससी के एग्ज़ाम हैं उनमें पूछे गए, विगत वर्षों में पूछे गए क्वेश्चन हैं, उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। आ, तो ये जो क्वेश्चन हम जो करने जा रहे हैं ये पूछा गया है <clears throat> एसएससी सीपीओ 2013 में, ठीक है। और <clears throat> सवाल कुछ इस तरह है, एक सर्किल है, इसको छह हिस्सों में बांट दिया गया है, ठीक है, तीन छह हिस्सों में बांट दिया गया है। नंबर डाले गए इनमें पाँच आठ तेरह, पाँच आठ तेरह, बाईस उनतालीस, बाईस उनतालीस, ये नंबर क्या है, ठीक है। अब ऑप्शन क्या देखे रखे हैं इन्होंने, sixty six, seventy two, seventy one, seventy eight, ठीक है। क्या है इसका आंसर, है ना। और ये पूछा गया सीपीओ में। तो मैंने आपको क्या बताया था कि जब भी ऐसी सर्किल वाली टेबल आए, है ना, आपको एक सर्किल जिस पे एक पार्ट हो, एक पार्ट डिवाइड हमें डिराइव करना हो, निकालना हो, तो कैसे करते हैं। मोस्ट प्रोबेबली देखो चीज़ें ऐसी होती हैं भाई कि या तो पहले नंबर से दूसरा नंबर आ रहा होगा, ठीक है, या फिर दो नंबर को मिला के तीसरा नंबर आ रहा होगा, ठीक है। तो पहले नंबर से दूसरा नंबर आ रहा होगा, कैसे आ रहा होगा, पाँच, पाँच के बाद है आठ, यानी कि तीन जोड़ने पे आ रहा है। आठ को जोड़ा है तो एक मिनट मार्कर ले लेते हैं नया।
आठ को हमने जोड़ा, आठ से पहुँचे तेरह तक, यानी कि पाँच जोड़ा गया है। तेरह से जोड़ा और हम पहुँच गए बाईस तक, यानी कि कितना जोड़ा गया है, नौ जोड़ा गया है। और बाईस से उनतालीस, बाईस से उनतालीस कितना जोड़ा गया है यहाँ पे, ठीक है, सत्रह जोड़ा गया है। तो क्या कोई पैटर्न बन पा रहा है यहाँ पे? तीन पाँच नौ सत्रह, कोई पैटर्न नहीं बन के आ रहा है। या फिर ऑड नंबर का ही आ जाता, तीन पाँच सात ग्यारह, तो मान लेते कि भाई एक पैटर्न है। तो यानी कि ये पैटर्न गलत है। अब पाँच से आठ कैसे आ सकता है, है ना। फाइव को अगर मैंने टू से मल्टीप्लाई किया और दो घटा दिया इसमें से, फाइव टू जा ten minus two is equal to आठ। चलो ऐसे मान लिया, आठ टू, ठीक है। नेक्स्ट हमें और कितना, आठ दूनी सोलह, ठीक है, सोलह, मतलब यहाँ से सोलह में से कितना घटाया जाए, यानी कि मान लीजिए तीन घटा दे तो कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा, ठीक है। तेरह इंटू टू, तेरह दूनी कितना हो गया, छब्बीस। छब्बीस में से कितना घटाया जाए जो बाईस आ जाए, यानी कि चार घटा दिया जाए, बाईस आ जाएगा। बाईस आ गया, है ना। बाईस दूनी चवालीस, चवालीस में से कितना घटाया जाए जो उनतालीस आ जाए, I think पाँच घटा दो तो उनतालीस आ जाएगा। और उनता अब देखो उनतालीस, ठीक है, उनतालीस के बाद तो हमें फाइंड आउट करना है कि क्या है। अब कोई पैटर्न बन रहा है क्या, five into two, eight into two, thirteen into two, twenty two into two, ठीक है, दो से मल्टीप्लाई हो रहा है सब में, और क्या घट रहा है, दो घटा, फिर तीन घटा, फिर चार घटा, यानी पाँच घटा, यानी कॉन्टिन्यूस नंबर घट रहा है, यानी कि अब जो घटेगा ना छः घटेगा, और किसका डबल होगा, उनतालीस का, तभी तो ये आएगा उनतालीस इंटू दो, उनतालीस का दो गुना कितना होता है भाई, सेवेंटी एट, और सेवेंटी एट में से सिक्स गया, कितना बचा? सेवेंटी टू। क्या किसी ऑप्शन में सेवेंटी टू आंसर है? ऑप्शन ए सिक्सटी सिक्स नहीं, option B seventy two, seventy two, यही है हमारा आंसर। ठीक है, तो एक पैटर्न हमें बस खोजना है, एक पैटर्न हमें खोजना है और हमारा आंसर जो है डिडक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए एक बार। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट जो सवाल है वो यूपीएससी में पूछा गया है। यूपीएससी एससी सी सेट 2013 में पूछा गया है। और यूपीएससी का मतलब है भाई कि कुछ क्वेश्चन जब पूछेगा तो एक डिफरेंट लेवल में क्वेश्चन पूछेगा, अलग तरीके का क्वेश्चन पूछेगा आपसे। ठीक है, तो देखो क्या पूछ के रखा है इन्होंने। इन्होंने पूछ के रखा है कुछ ऐसे दे के रखे हैं, बॉक्स बना के रखे हैं इन्होंने। ठीक है, ऐसे इन्होंने तीन सेट बना के रखे हैं इन्होंने। ठीक है, ये तीन बॉक्स इन्होंने बना के रखे हैं। क्या दे के रखा है इन्होंने? सेवन, फाइव और इस बॉक्स में सिक्स दे के रखा है, और फाइव ट्वेंटी वन और यहाँ दे के रखा है इन्होंने थर्टीन। नेक्स्ट इन्होंने जो दे के रखा है ट्वेंटी वन, सेवन और क्वेश्चन मार्क। अब ऑप्शन इन्होंने दे के रखे हैं भाई चार आठ, आठ बीस डी, क्या दे के रखा है? फोर्टीन। क्या होगा इसका आंसर? तो देखो, दो बॉक्स एक सिंगल बॉक्स, दो बॉक्स एक सिंगल बॉक्स, दो बॉक्स एक सिंगल बॉक्स, ठीक है, कुछ ऐसा सिनेरियो है। तो चलो हम एक केस एज्यूम कर लेते हैं कि भाई इन दोनों में कुछ ऐसा किया गया है कि ये आ गया, इन दोनों के साथ कुछ ऐसा किया गया कि ये आ गया, इन दोनों के साथ कुछ ऐसा किया गया कि ये आ गया। अगर हम ये रिलेशन सिद्ध कर दें कि इन दोनों की वजह से ये आया है, इन दोनों की वजह से ये आया है, तो इन दोनों की वजह से ये आएगा, और कितना आएगा वो हमें मेथड से पता चल जाएगा कि कैसे मेथड पता चलेगा कि इन दोनों की वजह से ये कैसे आया, इन दोनों की वजह से ये कैसे आया, इन दोनों की वजह से ये कैसे आया, ठीक है। तो देखिए सेवन फाइव सिक्स, कुछ एडिशन हुआ होगा शायद, seven plus five is equal to twelve, लेकिन यहाँ सिक्स है, यानी कि ट्वेल्व का अगर हाफ कर दें तब सिक्स आ रहा है। कोई बात नहीं, अगर ये क्रोनोलॉजी यहाँ फिट हो गई तो हमारा आंसर हमें मिल जाएगा, ठीक है। पाँच में जोड़ा हमने इक्कीस, कितना आया? ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स को अगर हम हाफ करें तो कितना आएगा? थर्टीन। हमारी क्रोनोलॉजी मिल चुकी है, यानी कि इन दोनों नंबर्स का सम और उनका हाफ, सम का हाफ क्या होगा? ये नंबर होगा, यानी कि इन दोनों के योग का आधा ये नंबर होगा, इन दोनों के योग का आधा नंबर होगा। तो सेम यहाँ पे इन दोनों के योग का आधा ये नंबर होगा। तो इन दोनों का योग क्या है? ट्वेंटी वन प्लस सेवन कितना हुआ? ट्वेंटी एट। और ट्वेंटी एट को जब हम हाफ से मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे तो आएगा चौदह। क्या हमारा आंसर चौदह है? चार नहीं, बी एट नहीं, सी ट्वेंटी नहीं, डी फोर्टीन। ठीक है, फोर्टीन ये है हमारा आंसर। ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए एक बार। चलिए आप देख, आप समझ गए होंगे यूपीएससी जो है ना वो बहुत ज़्यादा टफ सवाल नहीं पूछता, ठीक है, बट जो यूपीएससी है ना वो एक अलग अप्रोच के साथ सवाल पूछता है आपसे। ऐसा सवाल पूछेगा जो कहीं नहीं पूछा जाता, और सवाल होगा बहुत आसान सा, बहुत सिंपल सा, ठीक है। तो इसको चीज़ों को याद में रखना। अब जो नेक्स्ट हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं ये पूछा गया है एसएससी Ten plus two two thousand seventeen, दो हज़ार सत्रह में पूछा गया है, ठीक है। चलिए अब देखो, ये जहाँ यहाँ पे एक इन्होंने ग्रिड बनाई है, चार और बाई तीन की ग्रिड एक बनाई गई है, ठीक है। अब इसमें कुछ नंबर इंसर्ट करे गए हैं, जैसे दे के रखा है पहली, पहली रो में नाइन फाइव सेवन इलेवन, ठीक है। और दूसरी रो में क्या दे के रखा है, six eight six eight four two. Last grid में क्या दे के रखा है इन्होंने, एट फोर पता करना है और सेवन। और ऑप्शन इन्होंने दे के रखे हैं भाई, ऑप्शन दे के रखे हैं बच्चे four seven four seven three six four seven three six, ठीक है। अब कैसे करेंगे, तो मैंने आपको क्या बताया था, देखो जब ऐसा ग्रिड वाला क्वेश्चन आए तो या, या तो ये इस साइड से इस साइड चलेगा या ये इस साइड से इस साइड चलेगा, यानी कि या तो ये ईस्टवर्ड चलेगा या ये साउथवर्ड चलेगा, ठीक है। अब कैसे चलेगा, अब अगर ये ईस्टवर्ड चल रहा है तो सारे के सारे ईस्टवर्ड चलेंगे, ये भी ईस्टवर्ड चलेगा, ये भी ईस्टवर्ड चलेगा, ये भी ईस्टवर्ड चलेगा। अगर ये साउथ वाइज, साउथ वाइज चल रहा है तो ये भी साउथ वाइज चलेगा, ये भी साउथ वाइज चलेगा, ठीक है। अगर ईस्टवर्ड चल रहा है तो इन, इनका मुकाबला होगा, ठीक है, रोज का मुकाबला होगा, कॉलम्स का मुकाबला होगा, ठीक है। तो अब देखते हैं, मोस्ट प्रोबेबली आप जब भी क्वेश्चन ये इस तरह का क्वेश्चन आए आप हमेशा याद रखिए जो <coughs> ये जो है ना, क्या होगा कि ये डाउन साइड ही चलेगा हमेशा लगभग। अब हम पहले डाउन साइड में ही अपनी संभावनाएं तलाशेंगे कि भाई डाउन साइड में क्या है, कैसे, यानी कि अब मान, मान लेते हैं हमने इस नंबर को टारगेट कर लिया कि भाई जो ये जो लास्ट वाला नंबर है ना, ये इन तीन नंबर के समेशन से आ रहा है या सब्सट्रैक्शन से आ रहा है या गुणा करके आ रहा है या भाग करके आ रहा है। तो देखें पहले हम अपना रफ वर्क करके देख लेते हैं, ठीक है। हम अपना रफ वर्क करके देख लें, मान लेते हैं हम ये तीनों को जोड़ के आ रहा है नौ पाँच सात, नौ पाँच चौदह और सात इक्कीस, नहीं दस कम है, ठीक है। अब इसको भी चेक करके देख लेंगे, सेम क्रोनोलॉजी को अगर ये फॉलो कर रहा है, सिक्स एट फोर, छः आठ चौदह चार अठारह, लेकिन यहाँ तो दो ही है, यानी कि ये फेल है। अब हम दूसरी क्रोनोलॉजी की तरफ चलते हैं। हो सकता है ऊपर वाले दो जोड़े गए हों, नीचे वाला घटा दिया गया हो, यानी कि नौ और पाँच को जोड़ दिया गया हो और इसमें से सात घटा दिया गया हो, तो कितना आएगा, नौ पाँच चौदह, चौदह में से सात गए, चौदह में से सात घटाया, कितना गया, सात, नहीं ग्यारह है, फेल हो गया। यानी कि ऊपर वाले दो जोड़ने पे भी काम नहीं बना। हो सकता है नीचे वाले दो जोड़ दिए गए, ये जोड़ दिए गए हों और ऊपर वाले में से घटा दिए गए हो, यानी कि seven plus five minus nine, यानी कि ट्वेल्व माइनस नाइन, थ्री, भी तो बिल्कुल ही नहीं होगा, ठीक है। तो हमने देख लिया, इन दोनों को जोड़ लिया, इसको घटा के देख लिया, इन दोनों को जोड़ लिया, इसको घटा के देख लिया। अब हम करते हैं इन दोनों को जोड़ लेते हैं प्लस, और इसको करेंगे माइनस, ठीक है। आई बात समझ में, nine plus seven minus five, नौ और सात सोलह, सोलह में से पाँच गए, कितना बचा, ग्यारह, आ तो गया। खैर अगर यही तरकीब यहाँ हिट हो गई, समझ लेना कि यही पैटर्न चल रहा है। इन दोनों नंबर को प्लस करो, सिक्स प्लस फोर और इसको करना है माइनस आठ, टेन माइनस आठ यानी कि टू, ठीक है। ये भी हिट हो गया, ये भी आ गया, यानी कि अब यहाँ पे जो पोजीशन है, मान लो एक्स है, ठीक है, तो इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा, इसको घटाना पड़ेगा, फिर आएगा सात, ठीक है। यानी कि कैसा इक्वेशन बनेगी, eight plus x minus four is equal to seven, यही तो आना चाहिए, यही तो आना चाहिए सात, है ना? अब eight plus x minus four is equal to seven, यानी कि एट में से फोर गया, कितना गया, बचेगा x plus four is equal to seven, और एक्स फोर इधर चला जाएगा, सेवन माइनस फोर, सेवन में से फाइव फोर गया, कितना बचा, तीन बचा। देखो यहाँ पे तीन होना चाहिए, तीन हमारा कोई आंसर है, ए फोर है, बी सेवन है, C, yes C will be the answer, ठीक है। तो ये सवाल है सिंपल सा, चलिए इसको नोट कर लीजिए एक बार। चलिए चलिए, ये जो सवाल नेक्स्ट जो हम करने जा रहे हैं ये पूछा गया है एसएससी सीजीएल 2017 में। ठीक, ग्रिड वाला क्वेश्चन है। ग्रिड बनाने के लिए चलो ग्रिड बनाते हैं सही से। ये बन गया हमारा स्क्वायर। ग्रिड बनानी है हमें फोर बाई थ्री की, यानी कि इधर फोर होंगे, ठीक है, इधर थ्री होंगे। देखो one two three four, one two three, four by three का ग्रिड है। चलो क्या दे के रखा है इस ग्रिड में भाई, four two one twenty one, सही है, मान ली बात। नेक्स्ट है हमारा five three eight, five three eight ninety eight, ninety eight, six seven three, ठीक है। ऑप्शन दे के रखा है इन्होंने एटी फाइव, बी क्या दे के रखा है ninety four, C one zero four, D forty nine. ठीक है, अब देखो मैंने आपको क्या बताया है, जब इस तरह का ग्रिड वाला क्वेश्चन आए तो आप सबसे पहले कहाँ एक्सपेरिमेंट करेंगे, डाउनवर्ड को एक्सपेरिमेंट करेंगे, यानी कि और डाउनवर्ड में भी कि इन तीनों से मिलके ये बना होगा, ये एज्यूम करना है हमें, ठीक है, वरना तो इधर उधर टक्करें हम खाते रहेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला अटेम्प्ट हमें यही करना है कि हमें डाउनवर्ड ट्राई करना है, ठीक है, और ऐसा मान के चलना है कि भाई ऊपर वालों से बना है सबसे नीचे वाला, यानी कि फोर टू वन से मिलके बना है नीचे वाला ट्वेंटी वन। अब देखो फोर टू वन को जोड़ के तो ट्वेंटी वन आएगा नहीं, घटा के तो बिल्कुल नहीं आएगा, यानी कि बात मल्टीप्लिकेशन की हो रही है, यहाँ पे मल्टीप्लाई करके आएगा या स्क्वायर करके आएगा। तो मल्टीप्लाई करके देखते हैं, four into two into one eight, नहीं ट्वेंटी वन तो नहीं आ रहा। यहाँ पे इसको करके देखते हैं, फाइव थ्री एट पाँच या पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, नहीं है तो आगे की बात आगे निकल गई बिल्कुल, ठीक है, एक सौ बीस। अब करके देखते हैं इनके स्क्वायर, ठीक है, मतलब ये हमारा ये वाला तो फेल हो गया, ठीक है। अब मल्टीप्लिकेशन से काम नहीं चला है, अब करेंगे स्क्वायर। फोर का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, वन का स्क्वायर, ठीक है। अब इनको मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, पहले पहले करेंगे ऐड। अगर ऐड करके आ जाता है तो कोई बात नहीं, ऐड करके नहीं आया फिर हम मल्टीप्लिकेशन की तरफ चलेंगे। प्लस फोर का स्क्वायर कितना होगा भाई, सिक्सटीन। टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर प्लस वन, यानी कि twenty one. Okay great, twenty one आ गया भाई हमारा, है ना। अब सेम अगर ये आ गया तो समझ लेना हमारा जो, जो ट्रिक है वो फॉर्म, जो फॉर्मूला है वो हिट है। अब यहाँ सेम पाँच का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर, इन तीनों को जोड़ना है। पाँच का स्क्वायर कितना हुआ, पच्चीस, तीन का स्क्वायर कितना हुआ, नाइन, एट का स्क्वायर कितना हुआ, सिक्सटी फोर। अब इन तीनों को जोड़ देना है। सिक्सटी फोर में नाइन जोड़ा कितना बचा, कितना बना, seventy three plus twenty five, और seventy three plus twenty five को जोड़ा पाँच तीन आठ, सात और दो नौ, नाइन्टी एट, ठीक है। Six square, seven square, three square, है ना, थर्टी सिक्स, ठीक है, फोर्टी नाइन, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, थ्री का स्क्वायर कितना होगा नाइन। इनको जोड़ के देखो, इनको जो जोड़ के आएगा वही होगा हमारा आंसर, क्योंकि देखो ऑलरेडी दो हमारे मैच कर चुके हैं, अब जो नेक्स्ट आएगा वो यहाँ आएगा, ठीक है। चलो thirty six, forty nine, nine, पहले नाइन और फोर्टी नाइन को जोड़ लेते हैं, यानी कि फिफ्टी एट हो गया, नाइन में फोर्टी नाइन जोड़ा फिफ्टी एट यानी और थर्टी सिक्स। अब जोड़ो इनको, आठ और छः चौदह, हासिल में लगा एक, पाँच तीन आठ और एक नौ, यानी कि नाइन्टी फोर। कहीं ऑप्शन में नाइन्टी फोर दिख रहा है क्या? Eighty five, ninety four, option B will be the correct answer, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए इसको। चलिए।
जो नेक्स्ट सवाल है वो पूछा गया है भाई S S T steno 2017, यानी कि एस एस सी का जो स्टेनो का एग्ज़ाम होता है 2017, ठीक है। तो पाई चार्ट बना दिया गया है, ठीक है, इसको छः हिस्सों में बांट दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा क्या दे के रखा है इन्होंने, पंद्रह, सोलह, अट्ठारह, इक्कीस, पच्चीस, ठीक है, इक्कीस, पच्चीस। अब ऑप्शन इन्होंने क्या दे के रखे हैं भाई, पहला ऑप्शन दे के रखा है ट्वेंटी एट, ऑप्शन बी इन्होंने जो दे के रखा है थर्टी, सी दे के रखा है इन्होंने थर्टी फाइव, डी इन्होंने दे के रखा है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अब मैंने क्या बताया था, जब भी ऐसा पाई चार्ट आए ना, हमें सिंपल करके देखना है कि भाई नेक्स्ट वाले से आगे वाला आ रहा हो या नेक्स्ट दो को मिला के तीसरा वाला आ रहा हो, ठीक है। तो नेक्स्ट दो को मिला के तीसरा वाला तो कभी नहीं आएगा, अगर दोनों को मिला भी देंगे, जोड़ के घटा भी देंगे, जोड़ के आधा भी कर देंगे तब भी नहीं आएगा। तो पहले हम ट्राई करते हैं कि भाई पहले वाले से दूसरा वाला कैसे आ रहा है, यानी कि पंद्रह से सोलह कैसे आ रहा है, पंद्रह से सोलह की जर्नी कैसी है। अगर पंद्रह में एक जोड़ दिया जाए तब आएगा सोलह, ठीक है। और सोलह से अठारह की जर्नी क्या है भाई, ये वाली सोलह से अट्ठारह की जर्नी क्या है, यानी कि दो जोड़ दिया जाए तो अठारह आ रहा है। अट्ठारह से इक्कीस की जर्नी क्या है, तीन जोड़ दिया जाए इक्कीस, ठीक है। इसके बाद इक्कीस से पच्चीस चार, तो ऐसे आ रहा है कुछ, है ना। अब पच्चीस से आगे की जर्नी क्या होगी, तो देखो कोई पैटर्न बन रहा है क्या, एक लिमिटेड पैटर्न तो नहीं बन रहा है, कोई एक जुड़ गया, दो जुड़ गया, तीन जुड़ गया, लेकिन एक हायरार्की बन रही है कि पहले में एक जुड़ा, दूसरे में दो जुड़ा, तीसरे में तीन जुड़ा, या चार जुड़ा, ठीक है। पाँचवें में क्या जुड़ेगा, पाँच, और पच्चीस में पाँच जब जुड़ेंगे तो आएगा थर्टी, यानी कि यहाँ पे जो आएगा वो आएगा थर्टी। और देखो कहीं थर्टी ऑप्शन में दिख रहा है, yes, B thirty is a correct answer, ठीक है। चलिए इसको नोट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट, ये क्वेश्चन पूछा गया है यूपी बी एड 2007 में, ठीक है। और क्या है ये क्वेश्चन, दो, और यहाँ दे के रखा है सोलह और यहाँ दे के रखा है छप-, दो सौ छप्पन, और ऑप्शन इन्होंने दे के रखा है ऑप्शन ए चार, थर्टी टू, डी सिक्सटीन, ठीक है। ये दे के रखा है भाई इन्होंने सवाल में। अब इस सवाल का, आ, कैसे करें सॉल्यूशन, दो आ गया, फिर क्वेश्चन मार्क आ रहा है, सोलह आ रहा है, दो सौ छप्पन आ रहा है, ठीक है। देखो ऐसे सवाल पहले तो करके देखते हैं भाई कैसे, सोलह से दो सौ छप्पन, यानी कि कुछ ऐसी साइकिल चल रही होगी, ऐसी साइकिल चल रही होगी, ऐसी साइकिल चल रही होगी, ऐसी साइकिल चल रही होगी। हमने जैसे करके देखा है, है ना, पहले वाले से दूसरा वाला आएगा, दूसरे वाले से तीसरा वाला आएगा, तीसरे वाले से चौथा वाला आएगा, या फिर दो से तीसरा आएगा और लास्ट दो से मिलके चौथा आएगा, दूसरे पहले दूसरे से मिलकर तीसरा आएगा, दूसरे तीसरे से मिलकर कौन सा आएगा, चौथा आएगा, ठीक है। तो हमारे पास बाउंडेशन है यहाँ पे कि भाई दूसरा वाला अवेलेबल नहीं है हमारे पास, ठीक है। लेकिन हमें ये पता है कि सोलह को अगर सोलह का स्क्वायर कर दें तो दो सौ छप्पन आएगा, और चार का स्क्वायर कर दें तो सोलह आएगा, और दो का स्क्वायर कर दें तो क्या आएगा, चार आना चाहिए। तो यहाँ चार अगर हो तो बात बन जाएगी, यानी कि हर नंबर, अगला नंबर अपने पीछे वाले का स्क्वायर है, यानी कि चार क्या है, दो का स्क्वायर है, सोलह क्या होगा, चार का स्क्वायर होगा, और दो सौ छप्पन किसका स्क्वायर होगा, सोलह का स्क्वायर होगा, ठीक है। तो यहाँ अगर देखो कोई ऑप्शन मैच कर रहा है तो ठीक है, ऑप्शन पुटअप करके देख लेते हैं, तो ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा चार, ठीक है। सिंपल है, केवल ऑप्शन की मदद लेनी, अगर आप यहाँ ऑप्शन पुटअप कर लेते हैं, ठीक है, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसको नोट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट, चलो जी मैट 2016 में पूछा गया ये क्वेश्चन, और एक एक अलग ही कलाकृति बनाई है जो अभी तक हम लोगों ने नहीं करी है, ठीक है। और इसके साथ साथ दो जगह पूछा गया है ये क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन दो जगह पूछा गया है, UP assistant conservative of forest है ना, ACF, UP ACF, UP PSC का जो एग्जाम होता है एसीएफ, इसके 2019 के पेपर में, वाह, दो जगह पूछा गया ये क्वेश्चन, ठीक है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह है, ठीक है, ठीक है, सात, थोड़ा इस पिक्चर को थोड़ा एलोबरेट करके बना लेते हैं क्योंकि ये ये वाला सांचा थोड़ा सा छोटा हो गया ऐसे, ठीक है, थोड़ा स्पेस देके, है ना, थोड़ा सा स्पेस देके, ठीक है, सात सोलह चौंतीस चौंतीस एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस, दो सौ छियासी, दो सौ छियासी, ए बहत्तर, बी सत्तर, सी अड़सठ, अड़सठ, डी छियासठ। ठीक है, ये है इस तरह की एक कलाकृति इन्होंने दी हुई है। और ये अब कैसे बनेगी, कैसे आएगा आंसर, तो इस तरह की उसमें भी ना <clears throat> सेम पैटर्न फॉलो करते हैं हम लोग, जो हम लोग पाई चार्ट में फॉलो करते थे। या तो पहले और दूसरे से मिलके तीसरा आएगा, दूसरे तीसरे से मिलके चौथा आएगा, चौथे पाँचवें से मिलके छठा आएगा और छठे सातवें से मिलके आठवां आएगा। ठीक है, या पहले से दूसरा बनेगा, दूसरे से तीसरा बनेगा, तीसरे से चौथा बनेगा, चौथे से पांचवा बनेगा, छठे से सातवां बनेगा, मतलब एंड सो ऑन तक चलता रहता है। और ये काउंट देखें हम इसमें सात, सात से अगर सोलह लाना है तो क्या करना पड़ेगा। ठीक है, सात और सात चौदह, यानी कि सात में दो से मल्टीप्लाई करो। ठीक है, और कितना आया, सात में दो से मल्टीप्लाई किया तो चौदह आएगा, लेकिन दो कम है, यानी कि दो जोड़ना भी पड़ेगा तभी आएगा सोलह। तो नेक्स्ट अगर यहाँ ये हिट कर गया तो मतलब हमारा जो हम जो है एक सही दिशा में जा रहे हैं। ठीक है, सोलह को करा हमने दो से मल्टीप्लाई और दो जोड़ दिया, कितना आया, सोलह दूनी बत्तीस और बत्तीस और दो चौंतीस। ठीक है, बिल्कुल सही है, दोनों जगह हमारा फॉर्मूला काम कर रहा है। अब हम इससे इसको निकाल देंगे, कैसे, चौंतीस को करना है दो से मल्टीप्लाई प्लस दो जोड़ देना है। चौंतीस को दो से मल्टीप्लाई किया कितना आया, दो चौक आठ, दो तिया छः, है ना, और इसमें जोड़ दिया दो, अड़सठ और दो कितना होता है सत्तर। क्या किसी ऑप्शन में सत्तर है, ये देखिए सत्तर है। ठीक है, सत्तर है। ठीक है, तो ये हमारा आंसर होगा। तो देखो दो दो जगह सवाल पूछा गया, जी मैट है ना, और यूपीपीएससी, ऐसे नहीं है छोटे मोटे एग्जाम में, एक बड़े लेवल के एग्जाम में सवाल पूछा गया है। ठीक है, सिंपल है, चलिए नोट कर लीजिए इसे। चलिए नेक्स्ट, ये जो नेक्स्ट सवाल है भाई पूछा गया है, ये छत्तीसगढ़ पीसीएस 2017 में, छत्तीसगढ़ पीएससी 2017 में प्रीलिम्स में पूछा गया है, ठीक है। सवाल पाई चार्ट में अगेन, ठीक है, ठीक है, कुछ ऐसा है, है ना। मेरी आर्ट बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन बस समझने के लिए इतना काफ़ी है कि आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं। और इसमें दे के रखा है one two two one two two four eight, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन मार्क दे के रखा है भाई क्या है, ठीक है। ऑप्शन हमारे कुछ इस तरह हैं, option A ten, option B fifteen, option C, option C thirty two, option D, option D twelve. Okay, कैसे होगा? तो मैंने आपको पाई चार्ट का बताया था, ठीक है, जहां से क्वेश्चन मार्क शुरू हो उसके आगे से शुरू कर देना है आपने, ठीक है। और आपको क्या बताया था कि या तो पहले वाले से दूसरा वाला आएगा, ठीक है, या दूसरे वाले से क्या आएगा, तीसरा वाला आएगा, ठीक है, तीसरे और चौथे वाले से क्या आएगा, पांचवें वाला आएगा, और पांचवें और छठे वाले से क्या आएगा, आठवें सातवें वाला आएगा, ठीक है। तो इस तरह हम इन इन चीज़ों को करना है, ठीक है। तो देखो वन से टू आएगा, हाँ ठीक है भाई, वन से में अगर वन जोड़ दें तो टू आ जाएगा। टू से टू कैसे आएगा, टू में क्या जीरो जोड़ें, यानी कि हमारी एक हायरार्की ही फेल हो गई, है ना। वन से जीरो की तरफ जाना है, मान लो अगर वन, वन की जगह टू में जाते तो बात कुछ और होती, ठीक है। तो ये तो भाई ये वाला तो फेल है, इतना मतलब हमें इतना तो पता चल गया कि भाई एक से नहीं होगा। अब हमें पता, अब हमें दूसरी ट्रिक अप्लाई करनी है कि दो से आएगा तीसरा, दो से तीसरा कैसे आएगा, वन और टू से टू कैसे आएगा, क्या करें, ऐड करें, मल्टी सब्सट्रैक्ट सब्सट्रैक्ट करें, मल्टीप्लिकेशन करें या डिवीजन करें, यानी कि जोड़ें, घटाएं, गुणा करें या भाग करें। जोड़, जोड़ दिया तो, तो तीन आ गया भाई, गलत, ठीक है। घटा दिया तो एक आ जाएगा, गलत। मल्टीप्लाई करके देखें तो टू बन जा टू, ठीक है, यानी कि मल्टीप्लाई करके हो जाएगा, ठीक है। तो इन दो से मतलब मल्टीप्लाई करके हो जाएगा ना। इन दो से क्या आया? दो। अब टेक्निकली हमारा फॉर्मूला हिट कब होगा, हमारी ट्रिक हिट कब होगी? जब इन दो के मल्टीप्लिकेशन से आएगा ये टू और टू को मल्टीप्लाई करके ये आना चाहिए, यानी कि फोर, बिल्कुल ठीक। अब इन दो को मल्टीप्लाई करके ये आना चाहिए, यानी कि two into four is equal to eight, बिल्कुल ठीक। अब हमारा जो आंसर आएगा, अब हमें पता चल चुका है इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से आएगा, यानी कि फोर और एट के मल्टीप्लिकेशन से आएगा, ठीक है। तो ये आया थर्टी टू। क्या कोई ऑप्शन है thirty two? Yes, option C है हमारा थर्टी टू, ठीक है। तो हमारा आंसर हो गया थर्टी टू, ठीक है। तो ये कुछ और एग्जाम्पल थे, अगले सेशन में हम लोग फिर मिलेंगे और कुछ और एग्जाम्पल हम लोग इसमें करने वाले हैं थोड़े हाई लेवल के, ठीक है। तब तक के लिए आप, आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you, thank you very much.